अगर आप बाय रोड किसी सफ़र पे जा रहे हैं तो जो बीच बीच में ढाबे पड़ते हैं तो उनमें मिलने वाली जो चना उड़द दाल फ्राई मिलती है, उसके साथ नान या लच्छा पराठा मिलता है, उस थाली के कहने ही क्या। चलिए आज वही दाल और लच्छा पराठा बनाते हैं। इसके लिए मैं साबुत उड़द की दाल आधी कटोरी, उसी में आधी कटोरी में चना दाल मिला के एक कटोरी मैं भिगो दूँगी तीन चार घंटे के लिए। तीन चार घंटे के बाद मैं एक कुकर ले लूँगी, उसमें ये दाल डाल दूँगी। मैंने एक कटोरी दाल मिला के भिगोई थी तो छः कटोरी पानी डाल दूँगी। छः कटोरी पानी डालने के बाद मैं इसमें एक चुटकी हींग, एक चुटकी अजवाइन, नमक, हल्दी, जैसे इसमें एक उबाल आएगा इसका ढक्कन लगा दूँगी। ढक्कन लगाने के बाद इसमें जैसे ही दो विसिल आएँगी मैं इसे सिम पे रख दूँगी। हमें इसे सिम पे करीब 15 से 20 मिनट तक पकाना है ताकि ये जो दाल है पूरी अच्छी तरह से गल जाए, क्योंकि उड़द की दाल को गलने में थोड़ा टाइम लगता है। तक इसका प्रेशर रिलीज़ ना हो जाए तब तक इसका ढक्कन नहीं खोलिए। जब प्रेशर पूरी तरह से रिलीज़ हो जाएगा मैं इसको खोल के दिखा रही हूँ। देखिए उड़द की दाल और चना दाल कितनी अच्छी तरह से गल चुकी हैं। अब मैं इसके तड़के की तैयारी कर लेती हूँ। इसके लिए मैं एक कढ़ाई ले लूँगी, इसमें एक करछी कुकिंग ऑयल डाल दूँगी और इसमें पाँच छः कली मैं लहसुन की और थोड़ा सा अदरक किस के डाल दूँगी। अब इसमें दो हरी मिर्च भी चॉप करके डाल दूँगी। जैसे इनका थोड़ा कलर चेंज होगा मैं इसमें एक बड़ा प्याज काट के डाल दूँगी। प्याज का कलर थोड़ा चेंज हो जाएगा, देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, इतना पिंकिश हो जाए तब मैं इसमें दो टमाटर चॉप करके डाल दूँगी। टमाटर को हमें पीस के नहीं डालना है क्योंकि ये Dhaba Style दाल बना रहे हैं। इसमें जब टमाटर के चंक्स आते हैं बहुत ही खाने में यमी लगते हैं। और एक चम्मच में इसमें कोई भी आप मसाला रखा हो जैसे किचन किंग चना मसाला वो डाल दीजिए। अब उसके बाद हमने दाल उबाल के रखी थी वो डाल देंगे। दाल को से मैश करते हुए जाएँगे। अब मैं थोड़ा पानी और डाल देती हूँ क्योंकि अभी हमें दाल को काफ़ी देर उबालना है। जैसे ये ये दाल उबलती जाती है इसमें टेस्ट आता जाता है। दस मिनट के लिए हम इसे उबलने के लिए रख देंगे। तब तक मैं सैलेड दिखा देती हूँ। मैंने ककड़ी को काट लिया है। अब मैं प्याज के लच्छे कर दूँगी। प्याज के लच्छों के ऊपर थोड़ा सा नमक और एक नींबू निचोड़ दीजिए। इससे देखिएगा आप बाद में कलर कैसा हो जाता है। प्याज के लच्छे मिलते हैं, आप देखिएगा ये बिल्कुल उसी तरह से हो जाएँगे। अब हम इसे भी साइड रख देंगे। देखिए दाल में उबाल आ चुका। अब मैं इसे पंद्रह मिनट के लिए उबलने के लिए रख दूंगी। मैं थोड़ी थोड़ी सी हल्दी और डाल दूंगी जिससे इसका कलर थोड़ा और ब्राइट हो जाए। ये चना उड़द की दाल खास हरिद्वार साइड आप जाएंगे ना तो काफ़ी मिलती है। अब तो ढाबों पे मिलने ही लगी है। उड़द की दाल वैसे भी पंजाब साइड, हिमाचल साइड आप जाएंगे तो उड़द की दाल काफ़ी मिलती है।
थोड़ी कसूरी मेथी डाल देंगे।
अब मैं इसके तड़के की तैयारी कर लेती हूँ। इसके लिए मैंने एक करछी घी लिया है, उसमें जीरा डाल दिया है। जीरा जैसे ही तड़क जाएगा इसमें लाल मिर्च डाल के मैं इस दाल के ऊपर डाल दूँगी। लाल मिर्च डालने के बाद तुरंत हमें ये डालना होता है, नहीं तो लाल मिर्च पाउडर जल जाता है। अब इसके ऊपर हरा धनिया डाल के हम इसे साइड कर लेंगे। अब मैं पराठा बनाने के लिए सबसे पहले हम इसका आटा गूंद लेंगे। इसके आटे के लिए मैं सादा गेहूँ का आटा ले रही हूँ। इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल के इसका एक मीडियम डो नीट कर लेंगे, न ज़्यादा टाइट हो न ज़्यादा सॉफ्ट हो। अगर आटा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होगा तो इसके लच्छे खुलेंगे नहीं और बहुत ज़्यादा हार्ड होगा तो एकदम से ही बिखरते जाएंगे, वो एक सा नहीं होगा। इसलिए इसका मीडियम सॉफ्ट आटा ही हमें नीट करना है। अब आटा गूंद चुका है। अब मैं इसके ऊपर घी लगा के इसे एक सा कर दूंगी। पाँच मिनट रेस्ट के बाद मैं इसकी लोइयाँ बना दूंगी। अब देखिए लोइयाँ को इस तरह से हथेली से एक एक को रगड़िए और मसल के अच्छी तरह से इसकी लोइयाँ बना दीजिए। अब मैंने दूसरी तरफ ये पुदीने के पत्ते लिए, इन्हें मैं बारीक काट लूँगी। जितने मैंने पुदीने के पत्ते लिए हैं उतने ही मैं धनिया के पत्ते भी ले लूँगी। दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। पहले इन्हें धो लीजिए, बाद में इन्हें कट कीजिए। कट करने के बाद नहीं धोइए, नहीं तो इनकी जो खुशबू होती है वो ख़त्म हो जाती है। अब मैं एक लोई लेके इसे पराठे की तरह बेल लूँगी। अब इसे अच्छी तरह से अंदर से घी लगाएंगे। घी से ये पराठा बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनता है। इसके ऊपर सूखा इसके ऊपर सूखे आटा का डस्ट कर लेंगे और एक चीरा लगा देंगे हाफ उसमें। इसके ऊपर हम जो हमने पुदीने और धनिया काट के रखा था उसे डाल देंगे। तीन साइड रोल करने के बाद इस तरह से हम इसे घुमाएंगे। देखते जाइए आप, देखने से ज़्यादा समझ में आएगा। फिर इसे दबा के इस तरह की लोई बना लेंगे। इस तरह हम पहले लोइयाँ बना के रख देंगे। फिर जब हमें पराठा बनाना हो तब इसे हल्के हाथ से इस तरह से बेल लेंगे। ये थोड़ा ये थोड़ा सा मोटा ही रहता है ताकि इसकी परतें खुलें। और देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, इन्हें अंदर की तरफ से इस तरह से इतना मोटा होना चाहिए। पराठा बेल लेंगे। मैंने तवे को गर्म करने के लिए रख दिया था, इस पर घी डाल दूँगी। इस पराठे को घी में या बटर में ही सेकें तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। अब देखिएगा जब ये सेक जाएगा, मैं आपको इसके लच्छे दिखा रही हूँ कितनी अच्छी तरह से ये लच्छे खुल रहे हैं। और ये पुदीने का जो लच्छा पराठा है आपने कभी नहीं खाया होगा, इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। इस दाल के साथ तो इसका फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है, क्योंकि दाल हैवी हो जाती है और पुदीने का बहुत ही अच्छा इसमें फ्लेवर आता है। अब देखिए दोनों को सिम करके पहले थोड़ा हाई फ्लेम पे फिर सिम पे देखिए पूरी तरह से सेक लीजिए। अब मैं आपको प्याज दिखा रही हूँ, प्याज भी कितना रेडिश हो चुका है, बिल्कुल इसे जैसे हम ढाबे में खा रहे हो। अब मैंने ये थोड़े पकौड़े बनाए थे वो रख रही हूँ, दाल रख रही हूँ और नींबू का अचार रख रही हूँ। अब मैं पराठे आपको दिखा रही हूँ, देखिए कितने अच्छी तरह से इसकी परतें खुल रही हैं। ये बिल्कुल रेडी है।